सीधी से सीधा दश्मत रावत मुख्यमंत्री निवास पहुचे मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान उन्हें हाथ पकड़कर अंदर ले गए पैरध हुए शौल उड़ाया तिलक लगाया साथ में नाश्ता किया और फिर पौधे लगाने पहुचे सीधी में दश्मत के घर पर युवा कॉंगरेस के अध्यक्ष विकरांद भूरिया पीडित की पत्नी के साथ बैठे थे इसी दोरान मुख्यमंत्री का कॉल आ गया अधिया तो जा रहा है अधिया दो दिन से इनने कुछ खाया पिया नहीं दश्मत्री जो को समाच से आते हैं वो अकेले कमाने वाले परिवार के थे और उनको सिर्फ शिवराज सिंग चोहां जी उनसे मिलना चाहते तो उठा कर ले गए वैं शिवराज सिंग जी जी से पूछता हूँ कि ऐसी क्या ज़रुद थी अगर आपको पीड़ा थी तो आपको यहां इनके परिवार से मिलना था एक परिवार को तोड़ कर पती को छी बुदवार रादभी पीड़ित के घर पूर मेता पतिपक्ष अजय सिंग पूरु मंत्री कमलेश्वर पटेल बैठे रहे पुलिस अधिकारियों को भी उन्होंने खूब खरी खोटी सुनाई जिसके साथ अन्याय हुआ वो मुख्यमंतरी फोटो की चुवाएगा सरम नहीं आती मुख्यमंतरी को भी और भाजपा के नेताओं को सरम नहीं आ रही है पहले गुंडे दलालों को संदक छड़ देते हैं और आप लोग उनकी भी जबली मजाने में लगए है यहां अरोपी प्रवेश उकला जो गिरफतारी के वक्त भगवा गमचे में तनकर थाने पहुचा था वो अगले दिन पुलिस की किरकिरी के बाद हैरान परेशान पिटा हुआ गाड़ी में बैठा क्यामरे को देखते हुए एक दिन पहले कंधे पर थपकी देनवाले पुलिस कर् भारतिय जंता युवा मोर्चा का मंडग सर का पताधिकारी रह चुका है और शायद यही वजह है कि जब वो गिरफतार हुआ तो थाने में उसकी अकड दिखी लेकिन अगले दिन पुलिस वालों ने उसकी अकड निकाल दी काश ये अकड पहले निकाली होती तो फिर किसी जाती या किसी सत्ता के दंभ में कोई दश्मत रावत परिशान नहीं होता भूपाल से अपने कैमरा से योगी रिजवान खान के साथ अनुराग भारी इंडिटीव इंडिया